Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon. दोस्तों, आज बात करते हैं बहरापन कारण और उसका निवारण। What is the treatment of the deafness, causes and management. पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक ENT की health से रिलेटेड वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलता रहे। दोस्तों, कल्पना कीजिए, आप कल्पना कीजिए कि आपके कान से सुनाई नहीं दे। आप कितनी देर तक ऐसे रह सकते हैं इस सराउंडिंग वर्ल्ड से बिना कांटेक्ट किए? कल्पना कीजिए। आपको कल्पना करने पे लगेगा नहीं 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 डॉक्टर साहब ऐसा नहीं रह सकते। दोस्तों, जैसे हम आंख बंद करके बिना दुनिया को देखे नहीं रह सकते, ऐसे हम बिना दुनिया को सुने भी नहीं रह सकते। भगवान ने, गॉड ने हमें बहुत एक इम्पोर्टेंट ऑर्गन दिया है, ear. सो ear को संभाल के रखना, उसके लिए जागरूक रहना, उसका एक फंक्शन है, primary function just to provide hearing to the body. And एक बहुत महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट दोस्तों ear का फंक्शन है जो शायद बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, just to make balance of our body. आज जो हम खड़े हैं, आज जो मैं खड़ा हूँ, जो आज आप मेरे सामने बैठ के जो ये वीडियो देख रहे हैं, इसमें भी आपके ear का फंक्शन काम कर रहा है दोस्तों। अगर आप अभी अगर आपके ear के अंदर कोई प्रॉब्लम क्रिएट अगर होती है, हमारा जो वेस्टिबुलर सिस्टम है, तो आप अभी लड़खड़ा के गिर जाएंगे। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा। सो, इतना उपयोगी ऑर्गन और हम उस पर ध्यान नहीं दें। सो दोस्तों, जानते हैं सबसे पहले क्या वो कारण है जिससे हमें बहरापन हो सकता है। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं जब बच्चा जन्म लेता है और जब उसकी उम्र पूरी होती है, तो अगर बात करते हैं बहरापन का, सबसे पहले न्यूबॉर्न में कंजेनाइटल मतलब जन्मजात। दोस्तों, जन्मजात भी कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनसे बहरापन होता है। कुछ सिंड्रोम होते हैं जिनमें क्या होता है कि हमारे बॉडी के बहुत सारे पार्ट अफेक्ट होते हैं, हमारा हार्ट अफेक्ट होता है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स अफेक्ट होते हैं, हमारा ear भी उनमें से एक अफेक्ट होता है। कई बार जो हमारा सुनाई का सिस्टम है वो डेवलप नहीं होता, या कई बार और भी कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। सो, अब इस चीज़ के लिए दोस्तों हमें कैसे पता लगे कि जो है वो इसका कैसे इस चीज़ को दूर किया जा सकता है, जब हम इसका मैनेजमेंट की बात करेंगे तो दोस्तों उसमें डिस्कस करेंगे। सो कंजेनाइटल हो सकता है, उसके बाद दोस्तों डेवलपमेंटल हो सकता है कि बहुत बार क्या होता है कि जो है वो बड़े होने के बाद भी, बचपन में आपकी न्यूबॉर्न में आपकी आवाज़ सही थी, लेकिन बाद में भी किसी कारण से जो है वो आपको बहरापन हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों ट्रॉमेटिक यानी ट्रॉमा भी एक इम्पोर्टेंट कारण है। ट्रॉमा दोस्तों, ट्रॉमा ये नहीं है कि आपका एक्सीडेंट हो गया, ट्रॉमा यही नहीं है कि आपके किसी ने थप्पड़ मार दी, ट्रॉमा यही नहीं है कि आपका लग गया। दोस्तों एक बिना देखे जिसको बोलते हैं कि एक एक ऐसा ट्रॉमा भी होता है आजकल, जो आज के इस डायनेमिक ज़माने में हमारे EAR को जो है वो सहन करना पड़ रहा है, नॉइज़ इंड्यूस्ड ट्रॉमा। हम कंसर्ट में जाते हैं, हम डीजे के सामने जाते हैं, हम डिस्को में जाते हैं, हम बहुत लाउड म्यूजिक चलाते हैं, हम सारे दिन भर जो है ईयरफोन्स लगाते हैं। उसका नतीजा क्या है, जो हमारी बहुत सेंसिटिव हेयर सेल्स हैं हमारे कान के अंदर। आपने कभी सोचा है कान कितना सेंसिटिव है? हम बहुत कान के अंदर कितने हल्के से फुसफुसाहट करते हैं वो भी सुन लेता है। तो वो जो हेयर सेल्स होती हैं उनके जो टर्मिनल एंड्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, वो धीरे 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 हमारे ख़त्म हो सकते। So noise induced trauma, that is one of the important reason of the hearing loss in these days. Youngsters सारे दिन भर ईयरफोन्स लगाते हैं, वर्क फ्रॉम होम कल्चर के अंदर एग्जीक्यूटिव सारे दिन भर ईयरफोन्स लगाते रहते हैं। एंड जो हमारे इस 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 जो है डायनेमिक ज़माने ने एक ये जो हाथ में एक वस्तु पकड़ाई है जिसको हम मोबाइल बोलते हैं, घंटों मोबाइल पे बात करते हैं। सो दोस्तों ये क्या है, नॉइज़ इंड्यूस्ड ट्रॉमा, जो हमारी नर्व्स हैं वो एंड हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों जो फिजिकली ट्रॉमा होता है, जैसे किसी ने किसी की स्लैपिंग मारा, कोई जो है वो आ, किसी का एक्सीडेंट हो गया, उसके कारण भी क्या है हमारी जो नर्व है वो वीक हो जाती है, फिजिकली कट हो जाती है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है। एंड दोस्तों बहुत बार क्या होता है, इन्फेक्शन इंड्यूस्ड भी जो है Hearing loss होता है कि जो है वो बहुत बार क्या है कुछ वायरस का इन्फेक्शन हमारी नर्व को लग जाता है और उस नर्व के कारण उसमें स्वेलिंग आती है और उस स्वेलिंग के कारण वो धीरे धीरे हमारे फाइबर्स जो है वो वीक हो जाते हैं। सो, ये है आपका congenital, developmental, traumatic, physical trauma, noise induced trauma. दोस्तों अगर आप आते आते अगर पचपन, चालीस, पैंतालीस साल तक आ गए और ये सब कुछ भी नहीं हुआ है तो भी फिर एक एक चांस और होता है Hearing loss का, वो एज रिलेटेड Hearing loss कि उम्र के हिसाब से हमारे जो है हर चीज़ अफेक्ट होते हैं। हमारा जो है वो विजन भी कम होते हैं, हमारे जोड़ों में भी दर्द होता है, हमारा हार्ट भी कमज़ोर होता है, हर चीज़ कमज़ोर होती है, ऐसे हमारे EAR भी कमज़ोर होते हैं, जिसको हम प्रेसबाइक्यूसिया यानी एज रिलेटेड Hearing loss बोलते हैं। सो उसके कारण भी जो है वो हमारे Hearing loss होते हैं। सो दोस्तों ये है हमारा जो है वो बहरापन के कारण। अब दोस्तों उसका निवारण कैसे हो, कैसे हमसे बचा जा सकता है? अगर हम वापस अगर चलते हैं न्यूबॉर्न से, जब बच्चा जन्म लेता है, सो दोस्तों उस टाइम पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिससे तुरंत हमें पता लग सकता है। बच्चे का जो है न्यूबॉर्न का जन्म ही अगर हम उसका एक टेस्ट होता है, ओ ए ई टेस्ट, बहुत सिंपल टेस्ट है, 800-700 रुपये का टेस्ट होता है, उससे हम एग्जैक्ट ये पता लगा सकते हैं कि इसकी कान की जो आंतरिक संरचना सुनाई की नॉर्मल है या नहीं है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम आगे चलते हैं तो जो नॉइज़ इंड्यूस्ड ट्रॉमा है वो हमारे हाथ में है, हमें कैसे अवॉइड करना है। लगातार फ़ोन पे बात नहीं करना है, ईयरफोन्स नहीं लगाना है, बहुत लाउड साउंड्स के सामने हमें कंसर्ट में जो है जहाँ पे स्टीरियो बहुत तेज़ है वहाँ हमें नहीं जाना है। You use the headphone rather than the earphones. And आपको जो है आप 40-45 में आ गए तो समय समय पे जो है आपको ENT चिकित्सक को दिखाओ। EAR के अंदर हो सकता है कि वैक्स के कारण भी आपको Hearing loss हो सकता है, तो जो वैक्स है उसको समय समय पे EAR आपका क्लीन कराइए, ठीक है। और इसके बाद में जो है आपको जो है आपका बराबर जो है साल में एक बार अपना ऑडियोमेट्री टेस्ट कराएँ, जिससे हमें ये पता लगे कि मेरी हियरिंग के स्टेटस क्या है, उनको संभाल के रखिए। जैसे आपको ये पता लगे कि 5 साल की मेरी पहले की ऑडियोमेट्री में भी ये स्टेटस थी और आज की ऑडियोमेट्री स्टेटस, अ, कंडीशन में भी ये स्टेटस है। और अगर आपको DOCTOR ने बताया कि आपको Hearing loss रहता है तो कुछ मेडिकेशंस भी हैं जो कान के अंदर खून का दौरा बढ़ाने की, just to increase blood flow in the ear, वो भी हमें समय समय पे लेनी होती है। एंड लास्ट, अगर DOCTOR ने आपको बताया है कि उम्र के हिसाब का हियर का आपका Hearing loss है और आपको डे टू डे एक्टिविटी में प्रॉब्लम है, तो दोस्तों अगर DOCTOR ने आपको हियरिंग एड बताया है तो उसमें बे-, अ, कभी भी हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए, आपको हियरिंग एड लगानी चाहिए। हम बड़े शौक से हमारी आँख को बचाने के लिए चश्मा लगा लेते हैं, लेकिन आँख और कान दोस्तों बराबर इंपॉर्टेंस है। अगर DOCTOR ने आपको बताया तो हियरिंग एड लगाना चाहिए, उससे हमें दो एडवांटेज होते हैं। पहला, हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में प्रॉब्लम नहीं होती, और दूसरा आपको जो है वो, अ, हमारा Hearing loss और आगे नहीं बढ़ता। सो दोस्तों ये है हमारा जो है, अ, Deafness का मैनेजमेंट एंड इसके causes. And I think this information is very useful for you and you can share this information to your family, friends and colleagues, जिससे उनको EAR की प्रॉब्लम जो है, अ, सुनाई की जो बहरेपन की प्रॉब्लम है उससे हमें बचा जा सके। एंड आई थिंक जाते जाते इस video and bell icon and YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.